दुष्कर्म के आरोपित पूर्व ब्लॉक प्रमुख nawab singh yadav की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। शासन के निर्देश पर पूर्व ब्लॉक प्रमुख की संपत्ति की खंगालने कार्य चल रहा है। अब तक करीब 80 करोड़ की संपत्ति सामने आई है। इससे अब प्रशासन ने जांच तेज कर दी है। सदर कोतवाली क्षेत्र के ग्राम अड़ंगापुर निवासी पूर्व ब्लॉक प्रमुख nawab singh yadav ने बुआ के साथ डिग्री कॉलेज पहुंची 15 वर्षीय किशोरी से दुष्कर्म किया था। आरोपित nawab singh और दुष्कर्म में सहयोगी पीड़िता की बुआ जेल में है। शासन के निर्देश पर पूर्व ब्लॉक प्रमुख nawab singh, उसके छोटे भाई पूर्व ब्लॉक प्रमुख नीलू यादव समेत उनके रिश्तेदार और करीबियों की संपत्ति की जांच चल रही है। सदर और तिर्वा तहसील के करीब 60 लेखपालों को संपत्ति की जांच के लिए लगाया गया है। सूत्रों की माने तो अवकाश के दिनों में भी राजस्व टीमों ने अड़ंगापुर, कटरी क्षेत्र के भिम्मापुर व अलियापुर व नसरापुर, शहर के मकरंद नगर, सराय मीरा में छानबीन की। वहीं तिरवा में कन्नौज तिरवा मार्ग और सखौली गांव में संपत्तियों को खंगाला। एक सप्ताह से शुरू हुई छानबीन में अब तक करीब 80 करोड़ रुपए की संपत्ति सामने आई है। इससे अब राजस्व की टीमों ने तेजी लाई है। सूत्र बताते हैं कि बुधवार तक राजस्व टीम जांच रिपोर्ट डीएम को सौंप देगी। एसडीएम रामकेश ने बताया कि शासन के निर्देश पर संपत्ति की जांच की जा रही है। अलग-अलग राजस्व ग्रामों और शहरी क्षेत्रों में संपत्ति पाई गई है। जल्द इसकी रिपोर्ट जिलाधिकारी को सौंपी जाएगी। दुष्कर्म के आरोपित nawab singh की संपत्तियों व उनके करीबियों के नाम से खरीदी गई संपत्ति के बारे में कोई भी व्यक्ति गोपनीय ढंग से अधिकारियों को सूचना दे सकता है। एसडीएम सदर रामकेश ने बताया कि कोई भी व्यक्ति कार्यालय आकर अवैध ढंग से धन अर्जित कर खरीदी गई nawab singh की संपत्तियों के बारे में जानकारी दे सकता है। उसका नाम कहीं पर भी प्रकाश में नहीं आएगा। इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एवं कमेंट करें। धन्यवाद।